नमस्कार दोस्तों, जनजातीय परिदृश्य के वीडियो सीरीज़ के अंतर्गत यह दूसरा वीडियो है। पिछले वीडियो में हमने विभिन्न जनजातियों के बारे में उनका विस्तार किस संभाग के अंतर्गत है वो पूरे तरीके से मैप के थ्रू देखा हुआ था। आज हम कुल पाँच टॉपिक कवर करेंगे जनजातियों के संबंध में, जिसमें से रहेगा जनजातियों के द्वारा की जाने वाली कृषि, जनजातियों के पेय पदार्थ के बारे में, जनजातियों के युवा गृह के बारे में, साथ ही साथ उनके देवी देवताओं के बारे में और उनके पंचायत प्रमुख को क्या कहा जाता है, ये मैं आपको बताने वाला हूँ। ठीक है, आपको ऐसे ऐसे तथ्य मिलने वाले इस वीडियो के अंतर्गत जो आपने पहले कभी किसी बुक में ना देखा होगा, ना कभी कहीं सुना होगा। ठीक है, तो बहुत ही इंपॉर्टेंट फैक्ट के साथ मैं बताने वाला हूँ। सोर्स भी मैं आपको बता देता हूँ, संजय अलंग जी की बुक जो है उसमें ये सारी चीज़ें जो है आपको मिलेंगी, या जो भी तथ्य मैंने लिए हैं उसी बुक से लिए हुए हैं। साथ ही साथ हिंदी ग्रंथ अकादमी की जो मोटी पीली वाली बुक आती थी उसमें से भी मैंने कुछ तथ्य लिए हुए हैं दोस्तों। तो चलिए शुरू करते हैं आज का वीडियो, बहुत ही इंपॉर्टेंट है। CGPSC 2020 के पॉइंट ऑफ व्यू से अगर देखें, जनजातीय परिदृश्य के अंतर्गत भाग दो, कृषि, पेय पदार्थ, युवा गृह, देवी देवता, पंचायत प्रमुख, ये पांच कुल टॉपिक कवर करेंगे, जिसमें से ये जो आखिरी के तीन है, युवा गृह, देवी देवता, पंचायत प्रमुख, ये हम मैप के थ्रू देखने वाले दोस्तों। तो चलिए पहले मैप का एनालिसिस कर लेते हैं। ठीक है, देखिएगा ऊपर से शुरुआत करते हैं हम। ऊपर होता है क्या आपका सरगुजा संभाग, नीचे बिलासपुर संभाग है ये पूरा, ये आपका दुर्ग संभाग है, ये रायपुर संभाग है और ये बस्तर संभाग है। ठीक है, ऊपर से अगर शुरू करें, ये है आपका कोरिया जिला। अब जिले के रूप में स्पेसिफिकली जनजाति आपको नहीं करना, ये ध्यान में रखना है। आपको क्षेत्र विशेष के रूप में संभाग या फिर क्षेत्र विस्तार के रूप में एक बड़ा एरिया ध्यान में रखना है। ठीक है, स्पेसिफिकली जिला नहीं पूछेगा कभी भी। चलिए देखिएगा यहाँ पर कोल जनजाति है। कोल जनजाति के संदर्भ में अब एक और चीज़ मैं आपको एक चीज़ समझा देना चाहता हूँ कि इसमें किस ऑर्डर में लिखा हुआ है सारी चीज़ें। तो देखिए यहाँ पर मैंने लिखा है जनजाति, ठीक, जो भी अंडरलाइन है इस तरीके से वो जनजाति लिखी हुई है। उसके बाद जो रेड कलर के पेन से लिखा हुआ है वो युवा गृह लिखा हुआ है, जहाँ कहीं भी आपको रेड पेन से दिखाई देगा इस मैप में, उसमें युवा गृह के बारे में। दूसरा देवी देवता जो ब्लू पेन से लिखा हुआ है वो देवी देवता है सारे। और फिर जो इस तरीके के ब्रैकेट में लिखा हुआ है, इस तरीके के ब्रैकेट में लिखा हुआ है वो क्या है, पंचायत प्रमुख के बारे में लिखा हुआ है। ठीक है, कि उस जनजाति के पंचायत प्रमुख कौन है। क्लियर है? तो चलिए देखिए कोल जनजाति के बारे में, कोल जनजाति का कोई युवा गृह नहीं है। तो देखिए डायरेक्ट हम देवी देवता के बारे में बात करें तो हरदौल और मनसा देव, ये आप देवी देवता के संबंध में ध्यान रखिएगा। देखिए बहुत सारी चीज़ें ऐसी है इसमें कि कुछ समझने वाला नहीं है, इसमें सारी चीज़ें आपको याद करनी है, रटना है, सीधी बात अगर मैं कहूँ। ठीक है, तो दो से तीन बार याद करने के साथ साथ जब परीक्षा में आप जाएं तो उसके पहले भी इसको आप देख लें। अगर ये आपको उतना क्लियर या फॉन्ट छोटे नज़र आ रहे हैं तो इसका जो इमेज है मैं अपने टेलीग्राम ग्रुप में भेज दूंगा दोस्तों, जिसका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको मिल जाएगा। क्लियर है? तो ये पूरा आपको इसका इमेज मिल जाएगा जिसमें क्लियरली आपको दिखाई देगा, तो उसका प्रिंट निकाल के आप आसानी से याद कर सकते हैं अगर कॉपी में आप नहीं बनाना चाहते। ठीक है, चलिए तो कोल यहाँ पर जनजाति है, हरदौल और मनसा देव इनके देवी देवता है, आराध्य है, ऐसा मान लीजिए। अब इस ब्रैकेट में जो लिखा होगा, ठीक है, ये जो आपका इस तरीके से स्क्वायर ब्रैकेट जो लिखेगा, दिखेगा आपको, उसमें पंचायत प्रमुख होगा। तो देखिए कोल जनजाति का पंचायत प्रमुख गोतिया होता है, गोतिया, गोटिया नहीं, गोतिया, क्योंकि गोटिया भी आएगा आगे, गोतिया ध्यान रखेंगे, क्लियर। तो ये हो गई कोल जनजाति, हरदौल मनसा देव आराध्य हैं और गोतिया इनके पंचायत प्रमुख हैं। चलिए साइड में आपको खैरवार दिख रहा होगा। अब इन सभी का जनजाति का एक्सपांशन कहाँ पर है, ये पिछले वीडियो में पूरा मैप के थ्रू बताया गया था दोस्तों, ठीक है। तो वो चीज़ आप देखिएगा, मैं फिर से वो चीज़ रिपीट नहीं कर रहा हूँ, क्लियर। अब जैसे देखिए लगभग मैंने यहाँ पर जो मैप में बनाया है ये वो जनजाति उसी क्षेत्र में निवास करती है, ठीक है, क्षेत्र विशेष में। अगर आप देखें भी तो खैरवार आप देखें तो ये सरगुजा संभाग के साथ साथ रायगढ़ में भी मिलता है। तो एक तरीके से रफ रफ वहाँ पर अभी भी मैंने बनाया हुआ है कौन सी जनजाति किस संभाग में है, ठीक है। ऐसा नहीं है कि कोई जनजाति ऊपर रहती है तो उसको मैंने नीचे बना दिया या नीचे रहती है उसको ऊपर बना दिया, ऐसा अभी भी नहीं किया हुआ है। बस मैं नाम नहीं ले रहा हूँ कि कहाँ पर पाई जाती है, डायरेक्ट मैं मुद्दे पे आ रहा हूँ जो आज का टॉपिक है। खैरवार जनजाति के संबंध में ध्यान रखिएगा, देवी देवता आराध्य के बारे में ध्यान में नहीं रखना है, आपको ध्यान रखना है महतो और मांझी इनके पंचायत पदाधिकारी होते हैं, महतो मांझी, क्लियर। एक और ध्यान में रख लीजिए बात, जैसे आ, बोल सकते हैं छत्तीसगढ़ के अंतर्गत जो भी जनजाति है उनके आराध्य के रूप में आपको कॉमनली बूढ़ा देव, ठाकुर देव, बूढ़ी माई, लिंगोपेन इस तरीके से मिलेगा। वैसे लिंगोपेन की बात करें तो वो नीचे आपको मिलेगा, लेकिन बूढ़ा देव, ठाकुर देव ये जो सारे आराध्य हैं ये लगभग लगभग हर जनजाति के आराध्य के रूप में आ, इनको माना जाता है। तो वो मैंने नहीं लिखा हुआ है, ठीक है, वो चीज़ आप ध्यान में रखिएगा। कॉमन नेम नहीं लिखा है, कभी पूछेगा भी नहीं आपसे कि ठाकुर देव, बूढ़ा देव, जिस जनजाति के मुख्य आराध्य कौन है वो मैंने स्पेसिफिकली यहाँ पर लिखा हुआ है दोस्तों, क्लियर। ये हो गया खैरवार जनजाति के पंचायत प्रमुख के बारे में, ठीक। अब देखिए साइड में खड़िया है, ठीक। खड़िया जनजाति के आराध्य के रूप में गिरिंग और बोरो, गिरिंग और बोरो खड़िया जनजाति के देवी देवता या आराध्य कह सकते हो आप। और खड़िया जनजाति के पंचायत प्रमुख के रूप में प्रधान ध्यान में रखना है, क्योंकि ये इस ब्रैकेट में है प्रधान, प्रधान एक जनजाति भी है, लेकिन प्रधान पंचायत प्रमुख किस जनजाति के? खड़िया जनजाति का, ध्यान में रखिएगा। आगे देखिए मुंडा, मुंडा जनजाति के तौर पे विशेष झारखंड आपको ध्यान में रखना था, लेकिन छत्तीसगढ़ के जशपुर भाग में भी ये पाए जाते हैं कुछ थोड़े से, ठीक है। अब इनके इनके प्रमुख देवता के बारे में ध्यान में रखना है सिंह बोंगा, ठीक है, क्या? सिंह बोंगा। अब जितने भी जनजाति के आ, देवी देवता के आखिरी में बोंगा दिखाई देगा वो या तो मुंडा से संबंधित होगी या खैरवार से संबंधित होगी, ध्यान में रखिएगा दोस्तों, ठीक है। तो सिंह बोंगा और भी जैसे बोंगा बोंगा आराध्य के रूप में आपको मिलते हैं जो मुंडा जनजाति से संबंधित है। इनके पंचायत प्रमुख को परहा राजा और परहा राजा कहा जाता है, ठीक है। अन्य पदाधिकारी पंचायत पदाधिकारी के रूप में कर्ता ध्यान में रखना है, ठीक है। परहा राजा पंचायत प्रमुख और अन्य पदाधिकारी कर्ता। किसके बारे में बात कर रहे हैं? मुंडा जनजाति के बारे में। आगे देखिए नीचे कोरवा, कोरवा जनजाति का एक्सपांशन पूरे सरगुजा संभाग के होने के साथ साथ रायगढ़ वाले क्षेत्र में भी मिलता है, कोरबा वाले क्षेत्र में भी मिलता है। तो ध्यान रखिएगा कोरवा जनजाति की जो देवी है वो है खुड़िया रानी, मुख्य रूप से ध्यान में रखिएगा। और जैसे कि मैंने कहा था बूढ़ा देव हो गया, दूल्हा बूढ़ा देव हो गया, ठाकुर देव हो गए, ठीक है, बाघ देव हो गए, शिकारी देवी हो गई, ये सारी चीज़ें ना बहुत सारी जनजातियों में कॉमन है, ठीक। तो खुड़िया रानी के रूप में आपको ध्यान में रखना है कोरवा जनजाति, क्योंकि एक चीज़ ध्यान रखिएगा कि जसपुर को कुड़िया खुड़िया क्षेत्र भी कहा जाता है, ठीक है। चलिए, कोरवा जनजाति के युवागृह और पंचायत प्रमुख के बारे में कोई जानकारी नहीं मिलती है, इस कारण यहाँ पर नहीं लिखा हुआ है। तो ये हो गया आपका पूरा पूरा लगभग ऊपर वाला भाग। चलिए नीचे आ जाते हैं। अब यहाँ पर साइड में देखेंगे तो धनवार है, ठीक है। धनवार मुख्य रूप से बिलासपुर संभाग में पाया जाता है, बिलासपुर जिले में पाया जाता है। इसका एक्सपांशन बिलासपुर के साथ साथ ऊपर सरगुजा क्षेत्र में भी मिलता है, नीचे भी देखें तो रायपुर के संभाग के भी कुछ क्षेत्र में होता है, ठीक है। तो धनवार के पंचायत प्रमुख को धनिया कहते हैं, ध्यान रखिएगा, धनवार जनजाति के पंचायत प्रमुख को धनिया कहते हैं, ठीक। नीचे लिखा हुआ है भारिया जनजाति, भारिया जनजाति के युवा गृह को रंग बंग कहते हैं। अच्छा एक काम कर लेते हैं, सुनिए, पहले हम सारे देवी देवता और उनके पंचायत प्रमुख के बारे में देख लेते हैं और फिर आखिरी में एक साथ युवा गृह किस किस जनजाति का जो रेड पेन से लिखा है उसको बाद में देख लेंगे। तो भारिया जनजाति अभी हम नहीं कर रहे हैं क्योंकि इनके युवा गृह के बारे में ही जानकारी है। साइड में अगर आप आए तो बिरहोर जनजाति है, ठीक है। बिरहोर जनजाति का जो युवा गृह गीति होना बाद में देखेंगे, फिलहाल आप देखिए मुख्य आराध्य के रूप में बिरहोर जनजाति की सूर्य है, ठीक है। अब इनके पंचायत प्रमुख को मालिक कहा जाता है। क्या कहा जाता है? मालिक कहा जाता है, माफ कीजिए, ठीक है, मालिक कहा जाता है। अब अगर देखें उरांव जनजाति, उरांव जनजाति के युवा गृह को क्या कहते हैं? धुमकुरिया, ठीक है। अब इनकी जो प्रमुख देवी है सरना देवी, सरना धर्म का पालन करने वाली जनजाति है उरांव। इनके पंचायत प्रमुख को महतो कहते हैं, क्लियर। आगे बढ़े, नीचे देखें तो मांझी लिखा हुआ है, ठीक है, माझी, माझी के देवी देवता के रूप में आपको दिहारिन ध्यान में रखना है, ठीक है दोस्तों, दिहारिन। अब देखिए ये सारी चीजें ना याद करने वाली है, रटने वाली है, तो इसमें कोई कॉन्सेप्ट और कुछ नहीं है, ठीक। इनके पंचायत प्रमुख को सियान कहा जाता है, मांझी सियान, ऐसा ध्यान में रखिएगा, ठीक है। उरांव के पंचायत प्रमुख के बारे में आपको ध्यान रखना है, महतो मैंने बता दिया। अब एक चीज़ देखिए, देखिए ये जो पंडो है सरगुजा में मुख्य रूप से पाई जाती है, नगेशिया ये आपका रायगढ़ जशपुर वाले क्षेत्र में पाई जाती है, बिहार इसी क्षेत्र में पाई जाती है। इन सभी जनजातियों के पंचायत प्रमुख को मुखिया कहा जाता है, ठीक है। मुखिया जो है पंडो के भी, नगेसिया के भी, बिहार के भी, सभी जनजातियों के, इन तीनों जनजातियों के पंचायत प्रमुख को कहा जाता है, ये ध्यान रखिएगा कंबाइन रूप से। अब नगेसिया के देवी देवता को देखिए, यहाँ पर गौरैया देव, शिकारी देव, सदना माता, अन्न कुंवरी, ये सभी नगेशिया जनजाति की देवी देवता है, ठीक है। चलिए ये हो गया। इधर अगरिया जनजाति पे आते हैं। अगरिया जनजाति के देव के रूप में आपको ध्यान रखना है लोहासुर। अब देखिए अगरिया जनजाति ऐसी जनजाति है जो लोहे का कार्य करती है, ठीक है, तो इनके देव के रूप में आपको ध्यान रखना है लोहासुर, याद रहेगा। इनके पंचायत प्रमुख को गोंटिया कहा जाता है। गोंतिया किसको कहते हैं? यहाँ पर लाइट की वजह से अगर नहीं दिख रहा होगा तो मैं बता देता हूँ, गोंतिया लिखा है, गोंतिया, ठीक है। और देव के रूप में हरदौल और मंशा देव कोल की। लेकिन अगरिया की बात करें तो इसके पंचायत प्रमुख गोंटिया है, क्लियर। नीचे आ जाएंगे बैगा, तो बैगा का एक्सपांशन अगर ले तो पूरा ये आपका बिलासपुर का ये मैकल वाला भाग, बिलासपुर संभाग का ये जो मैकल वाला भाग है, पश्चिमी भाग है, पूरा बाउंड्री वाला छत्तीसगढ़ का, यहाँ से लें अगर गौरेला पेंड्रा मरवाही, बिलासपुर, ये मुंगेली, ये राजनांदगांव, ये ऊपर कवर्धा है, तो यहाँ पर पूरा बैगा जनजाति का एक्सपांशन होता है, ठीक है। बूढ़ा देव, अब इनके देव के बारे में ज़्यादा लिखा हुआ है, बहुत सारे देवी देवता हैं जिनको ये मानते हैं, तो इस कारण मैंने बहुत सारे देवी देवता का नाम यहाँ पर लिखा है। बूढ़ा देव के रूप में सबसे प्रमुख देव आपको ध्यान में रखना है, देखिएगा। बूढ़ा देव तो वैसे अन्य जनजातियों के भी आराध्य हैं, लेकिन मुख्य रूप से बूढ़ा देव किसके आराध्य हैं? बैगा जनजाति के, ठीक है। धनश्याम देव, खैरमाई, ठकुरान माई, नारायण देव, ये सभी के सभी बैगा, बैगा जनजाति के आराध्य हैं। इनके पंचायत पदाधिकारियों को क्या कहा जाता है देखिएगा, मुकद्दम, मुकद्दम, समरथ, दीवान, ये सभी पदाधिकारी बैगा जनजाति के पंचायत के अंतर्गत पाए जाते हैं, ठीक है। मुकद्दम, समरथ, दीवान, क्लियर। तो ये इतनी बातें हो गई, यहां तक हम पहुंच गए, ठीक है। अब यहां पर आ जाते हैं रायपुर संभाग में। रायपुर संभाग में अगर आप देखें तो ध्यान में रखना है बिंझवार जनजाति। बिंझवार जनजाति के आराध्य के रूप में विंध्यवासिनी को ध्यान में रखना है, ठीक है, और घटवालिन, ठीक है, ये भी आप नाम ध्यान में रखेंगे, विंध्यवासिनी के साथ साथ घटवालिन, क्लियर। अब इनके पंचायत प्रमुख को क्या कहते हैं तो देखिए गौटिया, गौटिया, गौटिया और कहां देखने को मिला था? अगरिया जनजाति के रूप में, आ, के पंचायत प्रधान के रूप में, ठीक है। अब गौटिया बिंझवार अगरिया जनजाति के पंचायत प्रमुख होने के साथ साथ और कौन कौन से जनजाति के पंचायत प्रमुख है तो देखिएगा मंझवार, भैना, कोंध, कंवर, सौता, पाव, ये सभी जनजातियों के पंचायत प्रमुख के रूप में भी आपको गौटिया को ध्यान में रखना है। क्लियर है इतनी बातें? चलिए ये हो गया बिंझवार जनजाति। अब देखिए मंझवार जो जनजाति है उसके पंचायत प्रमुख तो गौटिया हो गए, जैसे कि मैंने कहा। इनके आराध्य के रूप में आपको ध्यान रखना है बरगम पाट। किसको? बरगम पाट। क्लियर। कोंध जनजाति के आराध्य के रूप में आपको ध्यान में रखना है धरती पेन्यू, ठीक है, या नियम पेन्यू, नियम पेन्यू या धरती पेन्यू। जहां पेन्यू दिखाई देगा आपको कोंध जनजाति याद आनी चाहिए। क्लियर है? ठीक है।
चलिए ये हो गया पूरा। नीचे आपको देखने को मिलेगा भुंजिया जनजाति। भुंजिया जनजाति मुख्य रूप से रायपुर संभाग के अंतर्गत रायपुर जिले में ही पाया जाता है। तो यहाँ पर ये रायपुर का स्पेस नहीं था, ये रायपुर जिला है, तो यहाँ पर थोड़ा सा नीचे मैंने बना दिया धमतरी में, लेकिन वो रायपुर जिले के अंतर्गत आएगा, ठीक है। इनके पंचायत प्रमुख को या पंचायत पदाधिकारी को पुजेरी या पाती कहा जाता है। पुजेरी या पाती, भुंजिया जनजाति का पंचायत प्रमुख, ध्यान में रखना है। क्लियर। चलिए यहाँ पर लिखा हुआ है कंवर जनजाति, ठीक है, ये कौन सा है? महासमुंद, ये गरियाबंद नीचे, ठीक। कंवर जनजाति के देवी देवता के रूप में सगरा खंड आपको ध्यान में रखना है मुख्य रूप से, ठीक, मुख्य रूप से सगरा खंड ध्यान में रखना है। ये जो डेटा है आपको हिंदी ग्रंथ अकादमी की बुक में मिलेगा और ये जो अन्य देवी देवता है ये आपको संजय लंग की संजय लंग जी की बुक में मिलेगा। संजय लंग जी की बुक जो है वो मार्केट में अवेलेबल नहीं है, आ, कहीं से अगर आपको मिल सकता है वो सोर्स तो आप देखिएगा, ठीक है। बाहन देव और शिकार देव, ये कंवर जनजाति के देवी देवता है, ठीक। पंचायत प्रमुख के बारे में जानकारी नहीं मिलती है। क्लियर दोस्तों? नहीं नहीं मिलती है, क्यों? क्योंकि कंवर जनजाति के रूप में गौटिया हमने देखा था, सॉरी, ठीक है। कंवर जनजाति के पंचायत प्रमुख को ऑलरेडी हमने लिख रखा है क्या, गौटिया कहते हैं। क्लियर। यहां पर हम अलग से लिख सकते हैं गौटिया, ऐसा गौटिया ऑलरेडी वहां पर लिख दिया गया है। क्लियर इतनी बातें। नीचे कमार जनजाति मिल रही है। कमार जनजाति मुख्य रूप से रायपुर संभाग के साथ साथ गरिया, गरियाबंद, धमतरी जिले में भी इसका एक्सपांशन है, ठीक है। अब इनके देवी देवता के रूप में लिखते हैं वामन देव, बहुत ही महत्वपूर्ण है ये, ये बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण है दोस्तों, इसको अच्छे से हाईलाइट करिएगा। वामन देव कमार के आराध्य, ठीक है, देवी देवता। छोटे माई बड़े माई, ये हिंदी ग्रंथ अकादमी की बुक में लिखा हुआ है, ठीक है। इष्ट देव के रूप में कचना धुरवा को मानते हैं, इष्ट देव के रूप में कचना धुरवा को मानते हैं कौन? कमार। अब ये जो कचना धुरवा है ये कमार के इष्ट देव होने के साथ साथ गोंड जनजाति के इष्ट देव के रूप में भी माने जाते हैं, ठीक है। इनके पंचायत प्रधान को कुरहा कहा जाता है, एग्जाम में पूछा जा चुका है कि कमार जनजाति के पंचायत प्रमुख को क्या कहा जाता है? कुरहा, ठीक है। सभी के सभी जनजाति पंचायत है ये, पर उनकी जो जनजाति है उनके पंचायत है ये, तो उनके प्रधान के बारे में बात कर रहे हैं कुरहा, किसके? कमार के। क्लियर। अब यहाँ पर एक चीज भूया जनजाति है जिसके बारे में हम देखेंगे बाद में जब युवागृह देखेंगे। क्लियर, ठीक। चलिए अब आ जाते हैं हम किसमें, बस्तर संभाग के अंतर्गत। बस्तर संभाग के अंतर्गत आपको ध्यान में रखना है गोंड। गोंड का वैसे एक्सपांशन पूरे छत्तीसगढ़ में पाया जाता है, लेकिन शुरुआत कर रहे हैं यहाँ पर गोंड से। बूढ़ा देव इनके प्रमुख आराध्य, जैसे बैगा के भी बूढ़ा देव थे, ठीक है, गोंड के भी बूढ़ा देव होंगे। क्लियर है। इनके पंचायत प्रमुख को राजा कहा जाता है, ठीक। आ जाइए मुड़िया या मुड़िया जनजाति। मुड़िया जनजाति के आराध्य के रूप में अंगा देव को आपको ध्यान में रखना है, फिर बूढ़ा देव, ठाकुर देव, बड़े माई, ठीक है, ये सारी देवी देवता जो हैं वो सब में लगभग लगभग होते ही हैं, ठीक है। भतरा जनजाति, भतरा जनजाति के देवी देवता के रूप में शिकार देवी और माती देवी, ये आप ध्यान में रखेंगे।
ए एम लिखा है मतलब अबूझमाड़िया, पहले भी मैंने आपको बताया है। ठाकुर देव, ठीक, ठाकुर देव को और टालू भेंट भी कहा जाता है। क्या कहा जाता है? टालू भेंट, ये ध्यान में रखेंगे। तालुर मुंते देव की जो आराधना है ये घोटुल में करते हैं अबूझमाड़िया। क्लियर? तो देखिए तालुर मुंते देव और लिंगोपेन, ये जो देवता है घोटुल में इनका आराधना की जाती है। अंगा देव को भी हमने देखा है कि मुख्य आराध्य के रूप में है। ठाकुर देव हो रहे हैं, बूढ़ा देव हो रहे हैं, लगभग लगभग सभी में कॉमन है। एक बार मैं फिर से बोलूंगा, अबूझमाड़िया के आराध्य के रूप में ठाकुर देव, जिनको टालू भेड़ भी कहा जाता है, तालुर मुंते देव की आराधना इन लोग घोटुल में करते हैं, ये ध्यान रखिएगा। इनके पंचायत प्रमुख को मांझी कहा जाता है। मांझी एक अलग जनजाति है, लेकिन पंचायत प्रमुख मांझी किस जनजाति के हैं? अबूझमाड़िया के। इस तरीके से ध्यान में रखिएगा। क्लियर? नीचे परजा जनजाति, परजा जनजाति के दंतेश्वरी माई की आराधना करते हैं मुख्य रूप से, ठीक है। और इनके पंचायत प्रमुख को मडुली कहा जाता है। ये भी प्रश्न पूछ चुका है CGPSC में कि मडुली किस जनजाति के पंचायत प्रमुख को कहा जाता है, तो परजा आपको ध्यान में रखना है। क्लियर है इतनी बातें? तो ये हो गया पूरा बस्तर, आपका बस्तर संभाग। अब हम इसमें बात करेंगे युवा गृह की। युवा गृह मतलब कहना चाहिए कि ऐसा स्थान जहां पर युवक युवतियां सांस्कृतिक रूप से, सामाजिक रूप से मिलते हैं, ठीक है। मतलब एक तरीके से इंग्लिश में अगर बोले तो क्लब जैसा आजकल का शहरी इलाकों में होता है क्लब, मिलने का स्थान, ठीक है, वैसे ही यहाँ पर होता है युवा गृह, ठीक। तो सबसे युवा गृह के रूप में आप सभी को पता होगा घोटुल, ये रेड पेन से युवा गृह के बारे में लिखा हुआ है यहाँ पर, है ना, ठीक। तो घोटुल मुड़िया जनजाति का, मतलब बस्तर में मुख्य रूप से जो युवा गृह है वो घोटुल है। लेकिन परजा जनजाति जो आपका बस्तर संभाग के अंतर्गत ही पाई जाती है, उसके युवा गृह को धांगा बक्सर कहते हैं, धांगा बक्सर। क्लियर है, ठीक है। और अगर देखें यहाँ पर भूइया जनजाति, एक भूइया जनजाति के पंच माफ कीजिए युवा गृह को क्या कहते हैं? घसरवासा, घसरवासा। मुरिया घोटुल, परजा धांगर बक्सर, धांगा बक्सर और भूइया जनजाति घसरवासा। क्लियर? वैसे इधर हमको युवागिरी दिख रहा है रेड पेन से लिखा हुआ भारिया जनजाति का जो है रंगबंग, बिरहोर जनजाति का गीतियोना, ठीक है, युवागिरी बिरहोर का गीतियोना। उरांव जनजाति का धुमकुरिया, बहुत ही महत्वपूर्ण है, बहुत बार प्रश्न पूछ चुका है, ठीक है। गीतियोना पूछा है, धुमकुरिया पूछा है, महत्वपूर्ण है, ध्यान में रखिएगा। तो ये हो गए युवा गृह, ठीक। कुल गिने चुने हमको देखने को मिल रहे हैं एक दो तीन चार पाँच और छः, कुल छः युवा गृह हमको देखने को मिले यहाँ पर, जो रेड पेन से लिखा हुआ है प्रमुख जनजाति के। क्लियर है? तो ये हमने तीन टॉपिक कवर कर लिया, कौन कौन से? युवा गृह, देवी देवता और पंचायत प्रमुख के बारे में, ये पूरा मैप के थ्रू।
ठीक है दोस्तों, ये आपको मिल जाएगा हमारे टेलीग्राम ग्रुप में। ठीक है, टेंशन नहीं लेना है। अगर आप नहीं बना पाते तो डायरेक्ट प्रिंट आउट ले लीजिएगा और पढ़ लीजिएगा। ये बहुत ही मैंने मेहनत की है इसके पीछे। चलिए अब हम बात कर रहे थे जनजातियों की कृषि के बारे में और पेय पदार्थ के बारे में। जल्दी से इसको कवर करते हैं। तो देखिएगा जनजातियों के कृषि के बारे में, जो स्थानांतरित कृषि करते हैं, तो अबुझ माड़िया जो है पेद्दा या पेंदा कृषि करते हैं। ठीक है, गोंड जो है धारिया या बेवार कृषि करते हैं। याद करते चलिए, इसमें रटना पड़ेगा, इसको छोटा है। कोरवा जनजाति देवारी कृषि करने के साथ साथ दहिया कृषि भी करते हैं। ये संजय अलंग जी की बुक में लिखा हुआ है। ठीक है, रिसर्च पेपर है ये पूरा पूरा। तो दहिया खेती कोरवा जनजाति के रूप में संजय अलंग जी की बुक में मिलेगा और हिंदी ग्रंथ अकादमी में देवारी मिलेगा आपको। ठीक है, तो कौन सा सही है कौन नहीं, दोनों अगर ऑप्शन आ जाए तो फिर ये दुविधा वाली स्थिति हो जाएगी, लेकिन अगर एक ऑप्शन आ जाए तो या तो ये दे दे या तो ये दे दे, वो आंसर हो जाएगा। क्लियर। बैगा जनजाति के रूप में आपको ध्यान में रखना है बेवार कृषि। कमार के लिए दाहिया और भतरा के लिए दहिया, ये एक साथ ध्यान रखिए। कमार है, आ की मात्रा लगा हुआ कमार, तो यह दाहिया आ की मात्रा। भतरा में भ त मतलब सिंपल है तो ये दहिया, भतरा दहिया, कमार दाहिया, ये आप ध्यान रखेंगे एक साथ। मुरिया जनजाति के रूप में दिप्पा, मरहान या एरका एक ही है सभी। दिप्पा, मरहान या एरका कृषि मुरिया जनजाति के संबंध में, और साथ ही साथ पारका और दाही, ये भी मुरिया जनजाति के संबंध में आपको ध्यान में रखना है। तो ये हो गई विभिन्न जनजातियों के द्वारा की जाने वाली कृषि। ठीक है, नोट करेंगे, याद करेंगे। ठीक, जनजातियों में पेय पदार्थ कौन कौन से होते हैं, तो सल्फी। ठीक, मुरिया जनजाति, माड़िया जनजाति, माड़िया लिखा है तो अबूझ माड़िया भी आ जाएगा। क्लियर, सल्फी। ताड़ी बैगा जनजाति पीती है। ठीक है, हाड़िया जनजाति, माफ कीजिए, हाड़िया जो पेय पदार्थ है उसे कोरवा जनजाति पीती है। ठीक है, पेज जो है गोड़ जनजाति के पीते हैं। वैसे तो पेज जो है, जो भात का पेज होता है उसे बहुत सारी जनजातियां पीती है, लेकिन स्पेसिफिकली क्वेश्चन पूछ चुका है कि पेज कौन सी जनजाति पीती है, तो गोंड आंसर लिया हुआ था इसका, ध्यान रखिएगा। ठीक है, कोसमा जो है वो उरांव जनजाति पीती है। तो ये हो गया विभिन्न जनजातियों के पेय पदार्थ। तो इस तरीके से आज हमने कुल पांच टॉपिक कवर किए दोस्तों। ठीक है, तो ये था आपका जनजाति का भाग दो। जल्दी हम और बहुत सारे तथ्यों के साथ इस सीरीज़ को आगे बढ़ाएंगे और पूरा कराएंगे। चलिए मिलते हैं, धन्यवाद। वीडियो को लाइक कीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा दोस्तों। धन्यवाद।